आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल बॉलियूड ब्लंट में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं रनवीर कपूर के वारी में दस ऐसी बातें जिन्हें शार पहले नहीं जानते होंगे पहला 28 सितंबर 1982 को जनमीर रनवीर कपूर का नाम उनके दादा जी के नाम पर रखा गया था जिनका पूरा नाम रनवीर राज कपूर था दूसरा रनवीर कपूर पढ़ाई में कमजोर थे और नीची से पांच छातरों में जगह बनाते थे तीसरा, रनवीर कपूर दसनी कक्षा के बाद रिशी कपूर द्वारा निर्देशित फिल्म अब आ लोट चले में असिस्टेंट के लिए उनके साथ अमेर का गय थे और इस दोरान पिता के साथ उनके संबंद और मजबूत हुए चौती बाद, रनवीर कपूर निवार के स्कूल विज्वल आर्ट से फिल्म मेकिंग और ली स्ट्रोसबर्ग थियेटर एन इंसिचूट से मेथड एक्टिंग के कोर्स कर चुके हैं स्कूर्स के बाद रनवीर ने निर्देशक संजय लिला भनसाली को फिल्म ब्लैक में अशिस्ट किया था पाचवी बाद, सावरिया रनवीर कपूर की पहली फिल्म है रनवीर ने एक इंटर्व्यू के दौरान कहा था कि सावरिया में उनका रूल उनके दादा जी राज कपूर को सरधान जली के तौर पर लिखा गया था चट्थी बात रनवीर कपूर उनके पिता रिशी कपूर की फिल्मों को बड़े चाव से देखते हैं वही मम्मी नीट्डु कपूर को फिल्म में देखने में उन्हें जिज़क महसूस होती है साथमी बात रनवीर कपूर बच्पन में रिशी कपूर से बहुत डरते थे क्योंकि वह बहुत सक्त पिता थे आठमी बात कपूर खानदान के अन्ने लोगों की तरह रनवीर कपूर भी खाने के बहुत शौकीन है उनका पसंदिदा खानों में से नौन वेज और वेज दोनों परकार की डिश्शामिल है नौमी बात रनवीर कपूर अपनी मम्मी नीतू कपूर के काफी करीब है रनवीर के नाखून अभी भी उनकी मम्मी नीतू ही काती है और उन्हीं 15 सो रुपे हपते की बॉकेट मनी भी देती है दसमी बात नीतू के अनुसार रनवीर में कोई कमी नहीं है वह एक कंप्लीट मैन है इसी रिमन पुलाती है ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक करें कमेंट करें और हाँ हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले थैंक यू